हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. तो दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार के द्वारा दिल्ली के लिए बजट को पेश कर दिया गया है। ये बजट फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के लिए होगा। इस बजट की सबसे खास बात यह है कि इसे Desh Bhakti Budget बताया जा रहा है। दिल्ली सरकार का कहना है कि बजट का मेन फोकस एजुकेशन सेक्टर और हेल्थ सेक्टर पे है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली सरकार के द्वारा पेश किया जो ये बजट है उसके बारे में, एजुकेशन सेक्टर के बारे में बात करेंगे कि सरकार ने क्या-क्या ऐलान किया है, हेल्थ सेक्टर के बारे में बात करेंगे कि सरकार ने क्या-क्या कहा है। कुछ-कुछ की पॉइंट्स के बारे में पहले डिस्कस कर लेते हैं इस पूरे बजट के बारे में। तो यहाँ पे दिल्ली के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं मनीष Sisodia, जो कि डिप्टी सीएम भी हैं, उनके द्वारा ये पूरा जो बजट है उसको पेश किया गया है। इसका पूरा अमाउंट यहाँ पे 69,000 करोड़ बताया जा रहा है। ऐसा सातवां बार है जब मनीष Sisodia के द्वारा बजट पेश किया गया है। दिल्ली सरकार के द्वारा कहा गया है कि बजट का main focus area health sector, education sector और infrastructure है, जिसमें कि वाटर सप्लाई से जुड़ा हुआ infrastructure भी शामिल है। इस साल बजट को जो पेश किया गया है वो पिछले साल यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2020-21 से 6.1% ज़्यादा है। फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में सरकार के द्वारा जो बजट पेश किया गया था उसका पूरा अमाउंट 65,000 करोड़ था, जो कि 10% ज़्यादा था 2019-20 फाइनेंशियल ईयर से। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सरकार कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन का जो असर पड़ा है वो बजट पे दिख रहा है। तो अब बात करते हैं कि करके सबसे पहले बात करते हैं एजुकेशन सेक्टर को लेकर के। तो यहाँ पे जो टोटल बजट है उसका 1/4 एजुकेशन सेक्टर को, अ, किया गया है डेडिकेट। यहाँ पे 16,377 करोड़ रुपए एजुकेशन सेक्टर को बताए गए हैं। मनीष Sisodia ने जब एजुकेशन सेक्टर के बारे में वो कह रहे थे तब उन्होंने कहा था कि इसे एक जन आंदोलन यानी कि मास मूवमेंट बनाना है दिल्ली के अंदर। क्या-क्या खास बातें हैं इसके अंदर हैं? तो सबसे पहला यहाँ पे है कि सरकार प्लान कर रही है एक वॉलेंटरी मेंटोरशिप प्रोग्राम को लॉन्च करने का। ये एक ऐसा प्रोग्राम होगा जिसके तहत, जिसका नाम यहाँ पे यूथ फॉर एजुकेशन बताया जा रहा है। इसमें स्टूडेंट्स ही दूसरे स्टूडेंट को पढ़ाएंगे, नॉलेज देंगे, यानी कि जो स्टूडेंट के पास किसी फील्ड से जुड़ा हुआ ज़्यादा नॉलेज होगा वो दूसरे को देगा। तो इस तरीके से ये पूरे प्रोग्राम को एक चलाने के बारे में सरकार ने ऐलान किया है। उसके बाद दिल्ली सरकार ने ये भी ऐलान किया है कि एक वर्चुअल मॉडल स्कूल को स्टार्ट किया जाएगा। ये बिल्कुल नॉर्मल स्कूल की तरह होगा, बस इसमें डिफरेंस ये होगा कि इसमें कोई भी बिल्डिंग नहीं होगा। ये बेसिकली एक मैसेज देने के लिए होगा कि कोई भी कभी भी पढ़ सकता है। यहाँ पे, अ, Sisodia के द्वारा कहा गया है कि इसके लिए डिज़ाइन इस प्रोजेक्ट का पूरा तय कर लिया गया है और जल्द ही इसे स्टार्ट जो है इसे स्टार्ट भी कर दिया गया है इस प्रोजेक्ट पे काम करना।
और यहाँ पे इन सब के अलावा सरकार ने ये भी कहा है कि दिल्ली के अंदर एक न्यू लॉ यूनिवर्सिटी को इनॉग्रेट किया जाएगा, जिसका नाम यहाँ पे दिल्ली लॉ यूनिवर्सिटी रखा जाएगा। इसके अलावा क्लास नर्सरी से लेकर के क्लास एट तक यहाँ पे जो सिलेबस है उसको पूरे तरीके से चेंज किया गया है। क्या ऑब्जेक्टिव है चेंज करने का? तो चेंज करने का मेन ऑब्जेक्टिव है कि जो चाइल्डहुड एजुकेशन है, बच्चों को जो पढ़ाया जाता है उनके एकदम बिगनिंग स्टेज में, उसको मेन स्ट्रीम में लाना है, उसके इम्पोर्टेंस को बढ़ाने के लिए ये जो पूरा सिलेबस है उसको चेंज किया गया है। उसके बाद यहाँ पे एक सैनिक स्कूल और एक Delhi armed forces preparatory academy को सरकार यहाँ पे क्रिएट करेगी। इसका मेन ऑब्जेक्टिव रहेगा कि आर्म फोर्सेस में बच्चों को उसके लिए, उसमें जाने के लिए पहले से प्रिपेयर करना। तो ये तो यहाँ पे एजुकेशन सेक्टर के बारे में बात हो गई। अब बात करते हैं हेल्थ सेक्टर के बारे में। सबसे पहले तो हेल्थ सेक्टर के लिए यहाँ पे नौ हज़ार नौ सौ चौंतीस करोड़ रुपए यहाँ पे पूरा अनाउंस किया गया है। इसका सबसे जो खास बात है वो दिल्ली की सरकार ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन यहाँ पे फ्री में दी जाएगी, फ्री ऑफ कॉस्ट में जितने भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल है वहाँ पे। और इसके लिए पचास हज़ार करोड़ रुपए का पूरा प्रोविज़न जो है इसको तय किया गया है इस पूरे स्कीम के लिए। उसके अलावा यहाँ पे दिल्ली सरकार के अंदर जो एक मोहल्ला क्लिनिक नाम से एक प्रोग्राम जो चल रहा है, मोहल्ला मोहल्ला में क्लिनिक को स्टैब्लिश किया जाता है, उसको यहाँ पे बढ़ाया जाएगा। और इसका यहाँ पे मेन ऑब्जेक्टिव रहेगा कि जो वुमेन पेशेंट हैं उनको यहाँ पे बेटर तरीके से उनका मेन फोकस रहेगा। और पहले फेज में जो पहला ईयर है इसमें यहाँ पे सौ ऐसे मोहल्ला क्लिनिक को स्टैब्लिश किया जाएगा और भी ज़्यादा। तो ये तो हेल्थ सेक्टर और एजुकेशन सेक्टर के बारे में हो गए, लेकिन उसके अलावा भी बजट में बहुत सारी खास बातें हैं, उनको जानते हैं एक एक करके। जैसा कि मैंने आपको बिगनिंग में बताया कि दिल्ली सरकार के द्वारा जो ये बजट पेश किया गया है उसकी सबसे खास बात है कि इस बजट को Desh Bhakti Budget बताया जा रहा है। ऐसा क्यों कहा जा रहा है ये आप समझ जाएंगे अभी ही। सरकार ने यहाँ पे जो पचहत्तरवां हमारा इंडिपेंडेंस डे आने वाला है उसको अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करने के लिए बहुत सारे बातों को अनाउंस किया है। यहाँ पे एक 75 वीक का एक लॉन्ग प्रोग्राम को दिल्ली सरकार के द्वारा कराया जाएगा। 12 मार्च से ये शुरू होगा। उसके अलावा यहाँ पे 500 लोकेशन में, पूरे दिल्ली में ऐसे 500 लोकेशन होंगे जहाँ पे तिरंगा को, फ्लैग को वहाँ पे इंस्टॉल किया जाएगा और उसके लिए सरकार ने 45 करोड़ रुपए यहाँ पे एलोकेट किए हैं इस पूरे पर्पस से। इन सब के अलावा यहाँ पे शहीद भगत सिंह को याद करने के लिए, उनको ऑनर, उनके लाइफ को ऑनर करने के लिए यहाँ पे प्रोग्राम कराए जाएंगे, जिसके लिए 10 करोड़ रुपए यहाँ पे अलग से एलोकेट किए गए हैं। तो इन सबको आप जान सकते हैं कि ये सब बेसिकली Desh Bhakti की, जो सरकार के द्वारा जैसा कहा जा रहा है कि Desh Bhakti की भावना बढ़ाने के लिए ये सब जो पूरे प्रोग्राम है वो कराए जाएंगे। इन सब के अलावा यहाँ पे अनऑथराइज्ड कॉलोनी के बारे में आपने हमेशा सुना होगा। दिल्ली के चुनाव के लिए, दिल्ली की राजनीति के लिए एक बहुत बड़ा मुद्दा रहा है हमेशा। तो सरकार ने यहाँ पे अनऑथराइज्ड कॉलोनी के लिए भी कुछ कुछ बातें कही हैं।
वाटर यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा पाइपलाइन के थ्रू। सरकार ने ऐसा कहा है कि आने वाले दो सालों में ये एक बहुत बड़ा बयान है। और यहाँ पे सरकार ने कहा है कि जो इंटरसिपेटेड सीवेज होता है वो भी उसका काम नियरली कंप्लीट हो चुका है, कंप्लीट होने वाला है। और आने वाले तीन सालों में यमुना जो है वो क्लीन हो जाएगा पूरा, ये पूरा काम से। इन सब के अलावा दिल्ली सरकार ने इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए एक बहुत बड़ा ऐलान किया है। यहाँ पे सरकार के द्वारा कहा गया है कि दिल्ली को पॉल्यूशन फ्री बनाने के लिए यहाँ पे हर एक तीन किलोमीटर पे, थ्री किलोमीटर पे यहाँ पे एक चार्जिंग स्टेशन को इस्टेब्लिश किया जाएगा। ये बहुत बड़ा एक बयान है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में दिल्ली के बजट सेशन के बारे में इतना ही था। 2021-22 के लिए जो सरकार के द्वारा बजट पेश किया गया था, आई होप आपको इससे कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी मिल गई होगी। आप इस पूरे बजट के बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।